कर्म प्रविचनिया के बारे में जानेंगे आज को हम सीधे कर्म प्रविचनिया के बारे में जानते हैं यह थोड़ा सा उलजहावाला था इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया था ठीक है ना कर्म प्रविचनिया कर्म प्रविचिया जानने से पहले कुछ हम यहां देख लेते हैं प्राप्राप्सम प्राप्रा अपसम धनका चिन लग जाता है बार बार अनु आव निश्य नेर दोस दूर वी आंग वी आंग ने आधी अपी अती ठीक है सू और इसको उत्वी कहीं कहीं मिलता है बताओं आप इसके बारे में अभी प्रती और परी ठीक है अब इसको गिल लेते हैं जरा थोड़ा समय लगता है क्योंकि जब भी चीज़ें नहीं होती है तो थोड़ा समय लगता है ये करम प्रविचनिया आज दो वीडियो देखने के बार आपको यह समझ लीजी कई भूलेंगे भी नहीं दो तीन चार पांग छे साथ आठ नौ दस है ना ग्यार है बार है तेरह चोड़ है पंद्रह सोल है फिर यह सत्रह ठार है निस वीज एक किस एक कम रहे गया इसमें सू उद एक थोड़ा सा कम रहे गया इसको देख लेते हैं कहां का में प्राप्रा अपसम अनू ये तो पूरा है अवो निसे निर दो सुद्र वी आंगनी अधी अप्पी अती सू उद हाँ एक रह गया है उपर रह गया ठीक है ये हो गए 22 अब मैं आप से पूछ हूँ कि ये क्या है तो 99 प्रत्सत इनको सीधे बूल देंगे कि ये उपसर्ग है 99 प्रत्सत का अंकड़ा है ये लेकिन ये प्रादया है प्रादी है अभी ये उपसर्ग नहीं है प्रादी इसलिए क्या आगया है कि प्रादी एक गण है प्रादी अर्थत प्राद से शुरू होने वाले शुरू होकर के और उप्तक जो अंत हो उस गण सलों में आने वाले ये शब्द है तो प्रादी है ये अभी ना उपसरग है ना कोई और है उपसर्ग संग्या होगी लेकिन इसके लिए सूत्र के द्वारा यहां प्रियोग किया गया है वो मैं है सूत्र लिखने का थोड़ा प्रयास करूँ और आपको इस सारी चीज़ें आज यहां पता चल जाएगा कि कर्म प्रविच्णिया है क्या उपसर्ग कैसे है क्या गया इनकी संग्या है इससे पहले एक दो और सूत्र है उनसे इनको तीन नाम से जाना जाता है ठीक है एक तो है इनका निपात नाम दूसरा है उपसर्ग और तीसरा है गती यह तीन नाम है अर्थाद इनकी तीन संग्या है उपसर्ग कैसे कहलाते हैं ये थोड़ा सा देख लेते हैं इसमेह न प्रादया उपसरगाः क्रिया योगे ठीक है ये सूत्र है ये सूत्र कहता है कि प्रादय की उपसरग संग्या हो जाती है हमने संग्या प्रकण पड़ा है लेकिन ये संग्या प्रकण में हमने नहीं लिया है जो भी चीज हम अनवाद के माध्यम से सीख रहे हैं उनमें संग्या प्रकण के भी सूत्र हैं उसमें इस उसमें हम जाल लेंगे उपसर्ग संग्या होती है कव क्रिया योग में इनकी उपसर्ग संग्या कव होगी प्राधी की प्राप्राप्सम अनुअव अच्छा इसको याद कर लिजिये पहली रान में 10 आते हैं 11 12 2 3 4 5 6 फिचह आते हैं फिर 13 4 5 6 फिचह हैं इस तरह से मैंने इन अब यहां पर थोड़ी सी बात समझा दूए उत को पानेनी की अनुसार तो उद है ठीक है और उत जो प्रियोग किया गया है वो प्रियोग किया गया है बटोजी दीख्षितन है ठीक है तो यह दो रहों है अब यहां थोड़े सी बात कर लिते हैं तो जब किरिया के योग में जब भी भातु के साथ में इनका प्रियोग किया जाएगा जैसे गच्छती है गच्छती में यदि आ गच्छती यह जब प्रियोग किया गया है आ का मतलब क्या है आन है याद रखना इसको ठीक है आन इसका रहा जाता है तो यह है तो यहाँ पर यह प्राद ही है इसकी क्या हो जाएगी उपसर्ग संग्या हो जाएगी ठीक है अब एक इसी के नीचे एक क्रम से ही सुप्रिदी रखा है गतिश्चा गतिश्चा से इसकी गति संग्या भी हो जाएगी यह दो संग्याएं एक क्रम से होती हैं गतिवी और उपसारक्सन गया अब कर्म प्रवचनिया के बारे में थोड़ी सी जान लेते हैं कर्म प्रवचनिया है क्या तो उसके लिए देखिए इसमें अप है अनु है और अब आंग तो लगाई दिया हमने अधी अपी अती सू अभी प्रती फारी और उप कितने होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ तस ग्यारा एक ज्यादा हो रहा है तो इसमें साइद अप नहीं है ठीक है थीक है ये अब तो है ये नहीं है अब थोड़ा सा मैं लिख देता हूँ किर्म से तो समें में आ जाएगा वर अच्छे से तो आपको याँ तो पता चल गया है एक इनकी जब भी उपसर्ग संग्या कब हो जाएगी जब ये किर्या के साथ में होँगे और गती संग्या भी होगी इन दोनों के बारे में गती संग्या का प्रियोग हम समास के अंतर का अध्यन करेंगे ठीक है चलिए इनको मैं हटा देता हूँ यहां से अब इनका है कोई मतलब नहीं है हम केवाल क्रिया कर्म परभचनी के बारे में जानने का प्रियास करेंगे देखिए अप अनु आं अधी आपी आती सू आभी प्रती परी और उप यह कितने है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, है ना, और साथ, आठ, नो, दस, और ग्यार, मात्री कितने हैं, एक आदाश, अर्थाद ग्यार हैं, इन्ही प्राधियों की कर्म प्रभचनीय संग्या होती है, अब यह कैसे निश्चित करेंगे कर्म प्रभचनीय कभ होती है, और अकेले सीधा है, जब हुमने इसमें अध्यन कर लिया, कि क्रिया का जब भी योग होगा, जब भी क्रिया के साथ में जुड़ेंगे, यह प्राधि, तो उनकी उपसर्ग संग्या हो जाएगी, लेकिन जो उपसर्ग होते हैं, वो याद रखना कभी अकेली नहीं आते, जब उस स्थिति में इनकी कर्मपरवचनिय संग्या हो जाएगी, एक सूतर है इसके लिए, बिलकु यही सूतर है और कुछ नहीं कर्मपरवचनियाह, अर्थार कर्मपरवचनियाह जो सूतर है, वो दो है, मतलब यह तो संग्या बदाइक भी है सुम्हान में, और वो अधिकार अधिकार संग्या बताए किसलिए है कि इनकी वो कर्म प्रवचनिय संग्या करता है इस कि सुत्र के द्वारा कर्म प्रवचनिया है इस सुत्र के द्वारा इनकी कर्म प्रवचनिय संग्या हो जाती है याद रखना ये किरिया के योग में नहीं आगे किरिया की योग से हट करक जब भी निकाफ्रियो किया जाएगा, वो करम प्रवच्ञिया में ही चला जाएगा, और ऐसी संख्या, अब फिर बही बात आया थी है, के ब्याकर्ण बनी कैसे, ब्याकर्ण वो बनाई हैं, बिखरी हुई थी चीज़े साहित भी थे पहले से ऐसा नहींत, साहित भी नहीं थे तो साववी नियमों को देख करके मौकिक नियमों को ढूंड करके बहुत ही अध्यन किया होगा इनमे बहुत महनत किया होगी हमारे मनिशियों ने और इसका अंदाज हम लगा सकते हम मात्र जो हमारे पास मौझूद है हम उसको ही सही से पढ़ नहीं पाते तैयार नहीं कर पाते उन्होंने सारे भिक्रीवी चुजों को एकत्रित किया और उनको नियमब्द तरीके से बाढ़ा तो कित्रा उन्होंने परिश्रम किया हुगा तो यहां पर यह कर्म प्रवचनी संग्या कर्म प्रवचनी यहां सूत्र के द्वारा होगा और याद रखना ये कभी भी करिया के साथ में प्रियोग नहीं होंगे, करिया के साथ में प्रियोग होते हैं, तो सीधे उपसर्कर्ण में संग्या हो जाएगी, अब इनको कर्म प्रविचनिया करने का आचित क्या है, क्योंकि अगे, इनकी कर्म प्रविचनिया क्योंकि प्रादी से भी काम चल और उनसे दुतिया आदी विवक्तियों का भी प्रियों किया जा सके इसमें एक सूत्र आता है कर्म प्रवचनी युक्ते दुतिया अर्था कर्म प्रवचनी जो हैं उनसे युक्त दुतिया आदी कारक होते हैं अब इसमें कारक कितने होते हैं वो देख लेते हैं यह उम्मिद के योग में कर्म प्रवर्चनिय उपसरक संग्या होती है गती संग्या होती है और इसकी जो कर्म प्रवर्चनिय संग्या होगी वो कर्म प्रवर्चनिय यहां से होगी और वो किरिया से हटकर के होगी जो किरिया के साथिश में प्रियोग नहीं किया जाएगा तो मात्र 11 हैं ज सारे दिववक्तियों का प्रियों नहीं होता है मातर तीन बिवक्तियां है दुदिय ब्रवक्ति पंची ब्रवक्ति और सब सटेवर्वक्ति इसको मैं हाँ है थोड़ा से बना दूसको मैं अन्टा देता हूं अब उमिदा के समय में आ जा होगा ठीक है अब यहाँ पर तीन भाग कर लेते हैं इसके और इनके सारे सूत्रों को मैं अभी यहाँ लिखने का प्रयास करूँ जिससे कि आगे हम सूत्र पढ़ें तो आपको एक तरह से दमाग में बैठ जाए तो यह तिरतिय दुतिय विवक्ति भी होती है इसमें ठीक है पंचमी विवक्ति और सप्तमी विवक्ति यह रोम लिपी में लिखा है मैंने ठीक है कुछ है जिनको रूमन भी बहुत कमाती है नई बच्चों के लिए तो ये दुति विवक्ति है ना ये पंचमी और ये सप्तमी ये मैंने तीन भावों मार दिया करम प्रविचनियों को तीन भाव हिस्सों मार सकते हैं अमें इनका सूत्र लेदेता हूं करम से फिर हम इसकी बाद करम से इनके सूत्रों को लेकरके अध्यन कर पाएंगे अगर सूत्र अगर कंठस्ट हो जाते हैं फिर ब्याकर्ण में कुछ बचता नहीं है तो पहला ले लेते हैं इसमें सूत्र जो है अनौर लक्षणे प्रतम सूत्र क्या है अनौर लक्षणे है दुथिया है तिर तियार थे चा ही ने उपो अधिकी ठीक है चा और फिर है लक्षण लक्षणे थम भूता ख्यान भाग बीप सासू ठीक है ना लक्षणे थम भूत ख्यान भाग बीप सासू ठीक ना सु प्रति परियन वहा ठीक है फिर आता है अप पर अपी परियन अर्थक हो ठीक है अगला है सु पूजायाम आती रती क्रमड़ी चाप ठीक है आगे अला है अपी थोड़ा बड़ा लिख दिता हूं है ना अपी पदार्थ संभावना वसर्ग गरहा समुचेशू तो ये थोड़ा सा देख लेते हैं बाद अनुर लक्षणे तिरति आर्थे चा हेने उपो अधिके चा लक्षणे थम भूता ख्यान भाग वीपसासू पृति परेनवाः अप परि देखिए आप छूटी की मातर लगी है बड़ी है अपि परि अनर्थकव सुपूजायाम सुभू पूजायाम अतिरती क्रमणेचा अपि पदार्थ संभावनान्व सर्ग गरहा समुचेशू मातर इतनी है दुथिविवक्ति में और इससे हटके कुछ भी नहीं है ठीक है अब हम पंचवी विवक्ति के बारे में तोड़ा सा जान लेते हैं इसमें एक सूत्र और रह गया है देगे यहां तिर्तियार थे चानी है ना यहां पर एक सूत्र और है इसका नाम है अभिर्भागे यह सूत्र यार करने है आप वो कंठस्ट करने पड़ेंगे बिना सूत्रों के फिर काम चल नहीं पाता है इस तरह से इनको याद करने पड़ेंगे करम से तो इनमें सभी में इनके साथ में कही नाजी देगी आएगा मतलब यहां पर आपको वो जो हमने करम प्रविचिनिया देखी थे ग्यारा वो कही ना कही इसमें सूत्रों में अभस मिल जाएंगे तो इन्हीं सूत्रों के साथ में दुतिया विवक्ति का प्रियोग किया जाता है यह निश्चित है इससे हट के कोई भी विवक्ति प्रियोग नहीं की जाते है चलिए अब पंचमी देख लेते हैं इसको मिटा देदे पंचमी की बारे हम थोड़ा जान लेते हैं पंचमी को उनको सूत्र लगेंगे ठीक है देखिए इसमें लगेगा अप परी वर्जनी इसमें लगेगा आंग मरियादा वचनी ठीक है तीसरा लगेगा इसमें पंचम्या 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 पांग ठीक चोथा इसमें प्रियू किया जाएगा अप परी वर्जनी आंग मरियादा वचनी पंचम्या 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 परिभी प्रति प्रतिनिधी प्रति दानयो ठीक है प्रती प्रतिनिधी प्रतिदानयो पंचम्या है प्रतिनिधी प्रतिदानय प्रतिनिदी, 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 प्रतिन जने आंग मर्यादा वच्चने, आपको यार रखना इसको, पंचम्य पांग परिवी, प्रति प्रतिनिधी प्रतिदाने ओ, प्रतिनिधी प्रतिदाने चाय समात, यह पांच है मात्र, इनहीं सूत्रों के साथ मैं पंचमी विवक्ति का प्रियों किया जाएगा, इनहीं उपस करूंगा सज छी मी गग्ठीप खत्म और जाएं इन सब रहा है इससे कण वह के बाद दो जान लेते ये सुत्र उनको लिख देता हूं मैं उसे आपको समस्या ना हो चली को मिटा देते हैं थोड़ा सब्तिमी के बारे में जाल लेते हैं पहला सूत्र है यस्मा धिकम यस्य चेश्वरा वचनम तत्र सब्तमी ठीक है दूसरा है अधिरीश्वरे और तीसरा है पोव धिके चाँ यह मातर तीस उत्र है जब भी यह आएंगे देखिए उपोव अधिके के बारे में थोड़ी बता दूँ उपोव अधिके के बारे में हमने दुत्य विवक्ति में भी जाना था बहाँ उप जो उपसर्ग लगा हुआ है वह खांगे हिंड का हर्थ में परी होगा है अधिक के अरतला प्रियोंगा और जैसाथ होगा हम अनवाद के द्वारा इस dew में आनवाद के द्वारा इन सूट्रों को शित्वेप अनकी Aver पढ़ी चुके हैं तो मात्र दोहिस्ट्र है यस्मार अधिकंभ यस चेश्वारम बचनम तक्तरसप्त्मि और अधिरिश्वरे ठीक है मात्र दोहिस उत्र है फांच मिवक्ति मात्र पांच सुत्र थे बाकी जो भी बचेएंगे वो सिर्फ दृतिमीवक्ति के अंतरगत आ देंगे तीन हाँ तीने चार में लास्ट जिससे की खतम जल्दी से होगा फिर सश्टी भी वक्ति ले दें समय थोड़ा सा कम पर जाता है ठीक है तो आज के लिए इतना ही